आज देखिए एक जो नोटिफिकेशन यहाँ पर है, जैसे ये आपका bihar state cooperative bank limited की तरफ से एक नोटिफिकेशन जारी किया गया है, जिसके अंदर जो वैकेंसी है दो प्रकार की आपका वैकेंसी है, एक असिस्टेंट मैनेजर जो कि 31 वैकेंसी है और आपका असिस्टेंट का vacancy two two hundred forty five vacancy है। तो टोटल आपका 276 जो वैकेंसी है आपका bihar state cooperative bank bank और जो सेंट्रल डिस्ट्रिक्ट सेंट्रल बैंक, ये दोनों में जो आपका टोटल जो वैकेंसी है टू थाउजेंड, सॉरी आपका 276 वैकेंसी है। तो ये वैकेंसी के लिए आपका bihar state cooperative bank की तरफ से एक नोटिफिकेशन जारी किया गया है, जिसमें देखिए ये जो दोनों प्रकार की जो वैकेंसी, जैसे पहला वैकेंसी आपका असिस्टेंट मैनेजर है जिसका 31 वैकेंसी है और आपका असिस्टेंट का जो वैकेंसी 245, इसको दो नोटिफिकेशन को मैं जॉइंट करके इसमें दिखा रहा हूँ, ठीक है। इसमें देखिए ये जो नोटिफिकेशन के अंदर जो कंप्लीट इसका इन्फॉर्मेशन, जैसे कि सबसे पहले इसमें डिस्कस करेंगे इसका जो, जो आपका दो प्रकार की जो वैकेंसी है, वैकेंसी को कैटेगरी वाइज किस तरह से बांटा गया है। और इस पद के लिए जैसे मैं सबसे पहले कहना चाहता हूं, ये जो वैकेंसी के लिए ऑल ओवर इंडिया से बच्चे आवेदन कर पाएंगे। सिर्फ आपका बिहार का जो कैंडिडेट्स इसके लिए आवेदन आ, आ, नहीं करेंगे, बल्कि आपका पूरा देश से हर कोने से बच्चे जो है इस पद के लिए आवेदन कर पाएंगे। यहाँ पे देखिए इस नोटिफिकेशन के अंदर जो कंप्लीट इन्फॉर्मेशन कुछ इस तरह मैं कवर करूंगा। जैसे सबसे पहले दोनों पोस्ट का जो वैकेंसी details वो कैटेगरी वाइज कवर करेंगे। उसके बाद ये दोनों पोस्ट के लिए आपका eligibility क्राइटेरिया के क्या रहेंगे, मतलब आपका एजुकेशनल क्वालिफिकेशन क्या चाहिए दोनों पोस्ट के लिए। उसके अलावा आपका एज लिमिट की आवश्यकता क्या है, ठीक है, रिक्वायर्ड अदर डॉक्यूमेंट्स क्या क्या आपको चाहिए। उसके अलावा आपका जो एप्लीकेशन जो फीस रहेगा किस तरह से रहेंगे, दोनों पोस्ट के लिए सैलरी क्या रहेगा, इसका selection process क्या होंगे, ये तमाम चीज़ इस वीडियो में मैं डिस्कस करूंगा। इसका तमाम जो कंप्लीट नोटिफिकेशन को समझने के लिए मैं मेरा देश का तमाम जो युवा पीढ़ी है सबको निवेदन करूंगा जो मेरे साथ शुरू से लेकर अंत तक बने रहिए, जुड़े रहिए, ताकि आपको इस नोटिफिकेशन को समझने में किसी प्रकार का दिक्कत नहीं होगा, ठीक है। इसका कंप्लीट इन्फॉर्मेशन को शुरू करने से पहले मेरा देश का तमाम जो अभ्यर्थी है सबको सबसे पहले निवेदन करता हूं, जो कैंडिडेट्स इस चैनल को फर्स्ट टाइम विजिट कर रहा है या पहले से विजिट करते आ रहा है बट सब्सक्राइब नहीं किए हैं, आप लोग जल्द से जल्द इस चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आपको सबसे ज़्यादा फायदा आपको ही होगा। जैसे कि जैसे कि यहाँ से कोई भी वीडियो को मैं अपलोड करते ही उसका इमीडिएट नोटिफिकेशन जो है आप लोगों को पहुँचेगा, क्योंकि डेली बेसिस पे जो आपका जॉब से रिलेटेड, चाहे वो चाहे आपका सेंट्रल गवर्नमेंट जॉब हो, चाहे आपका स्टेट गवर्नमेंट, किसी भी स्टेट का गवर्नमेंट जॉब हो, जैसे उसका वीडियो मैं अपलोड करता हूँ उसका नोटिफिकेशन आपको मिलेगा, ताकि आपको जो नोटिफिकेशन के बारे में आपको आराम से पता लगे, ठीक है, और आप सही समय पर उसका जो है फ़ायदा उठा सके, ठीक है। और उसके सब्सक्राइब के साथ साथ जो है इस चैनल को उसका बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा, ठीक है।
सेकंड चीज़ कहना चाहूँगा, अगर वीडियो आप लोगों को अच्छा लगता है, अगर पसंद आता है, पक्का एक लाइक कर दीजिए, ठीक है। एक लाइक करने से आपको कुछ बहुत ज़्यादा फर्क पड़ने वाला नहीं है या आपका एक पैसे की नुकसान भी नहीं होगा, तो इसलिए आप इसको लाइक कर सकते हैं अगर अच्छा लगता है तो, ठीक है। देखिए सबसे पहले जैसे इसका, जैसे मैंने बोला कि दो प्रकार की वैकेंसी है। सबसे पहला जो वैकेंसी है जैसे असिस्टेंट जो मैनेजर है उसके लिए आपका यहाँ पे एडवर्टाइज नंबर दिया गया है चौदह सौ आपका जो वन फोर नाइन नाइन उसका जो है नोटिफिकेशन नंबर, एडवर्टाइजमेंट नंबर है। ये देखिए आपका डेट जो है दो आठ दो हज़ार बाईस का नोटिफिकेशन है और इस नोटिफिकेशन के अंदर असिस्टेंट मैनेजर का जो वैकेंसी के बारे में बताया गया है, ठीक है। यहाँ पे देखिए जैसे यहाँ पे देखिए आपका ऑनलाइन जो रजिस्ट्रेशन होगा वो 9 सितंबर 2022 से लेकर 9 अक्टूबर 2022 तक ऑनलाइन आवेदन आप कर सकते हैं इस पोस्ट के लिए, जैसे आपका पोस्ट है असिस्टेंट मैनेजर के लिए, ठीक है। यहाँ पे देख सकते हैं असिस्टेंट मैनेजर का टोटल जैसे वैकेंसी यहाँ पे मैं दिखाना चाहूँगा। यहाँ देखिए आपका टोटल देखिए 31 वैकेंसी असिस्टेंट मैनेजर का, और इसी वीडियो में, इसी वीडियो में जो है आपका 245 वैकेंसी जो है उसको भी दिखाऊंगा, जो आपका असिस्टेंट या असिस्ट 31 असिस्टेंट मैनेजर वो असिस्टेंट का वैकेंसी है, ठीक है। और जो फी पेमेंट करने का जो, जो तिथियां हैं यहाँ पे देखिए 9 सितंबर 2022 से लेकर आप 9 अक्टूबर 2022 तक जो है एप्लीकेशन फ़ी को जमा कर सकते हैं। ऑनलाइन जो एग्जामिनेशन डेट रहेंगे टेंटेटिवली यहाँ पे दिया गया नवंबर और दिसंबर दो हज़ार जो बाईस में जो टेंटेटिव डेट दिया गया है, इसका फाइनल डेट जो है वेबसाइट में अपलोड कर दी जाएगी। यहाँ पे देखिए जो आपका पोस्ट है, जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हैं असिस्टेंट मैनेजर, यहाँ आपका वैकेंसी कहाँ पे है, यहाँ पे देख सकते हैं जैसे bihar state cooperative bank जो है वहाँ पे देखिए आपका टोटल 11 वैकेंसी है। 11 वैकेंसी में 6 वैकेंसी जनरल, एक vacancy W S, S C का वैकेंसी 3 है, एस टी का वैकेंसी नहीं है। आपका यहाँ पे देखिए जो B C A backward classes उसका वैकेंसी एक है, ठीक है। आपका बिहार जो स्टेट कोऑपरेटिव बैंक में 11 वैकेंसी है। उसी तरह देखिए जो यहाँ पे जैसे बताना चाहूँगा जो असिस्टेंट मैनेजर, यहाँ पे देखिए असिस्टेंट मैनेजर का जो पोस्ट है यहाँ पे देखिए टोटल 20 वैकेंसी है। 20 वैकेंसी आपका 4 डिस्ट्रिक्ट है, 4 डिस्ट्रिक्ट का जो सेंट्रल कोऑपरेटिव बैंक है, 4 डिस्ट्रिक्ट जो सेंट्रल कोऑपरेटिव बैंक है वहाँ पे आपका टोटल वैकेंसी यहाँ पे देख सकते हैं 20 असिस्टेंट मैनेजर की वैकेंसी है। वो 4 डिस्ट्रिक्ट आपका हो गया, आपका नालंदा हो गया, आपका सिवान हो गया और गोपालगंज, गोपालगंज हो गया, आपका पूर्णिया हो गया। ये जो चारों डिस्ट्रिक्ट में आपका डिस्ट्रिक्ट सेंट्रल जो कोऑपरेटिव बैंक है वहाँ पे 20 वैकेंसी असिस्टेंट मैनेजर की। देखिए डब्ल्यू बी बी सी है आपका, देखिए एक वैकेंसी है, बी सी जो आपका बैकवर्ड क्लासेस के है 2 वैकेंसी, आपका एमबीसी है जो माइनॉरिटी एंड जो बैकवर्ड क्लासेस के लिए 5 वैकेंसी है, एसटी, एससी का वैकेंसी, एसटी का वैकेंसी नहीं है, एससी की वैकेंसी 2 vacancy, EWS economical weaker sections जो कैंडिडेट्स है उसके लिए 2 वैकेंसी है और जनरल कैंडिडेट्स के लिए 8 वैकेंसी है। यहाँ पे देखिए जो असिस्टेंट मैनेजर के लिए जो रिक्वायर्ड जो क्वालिफिकेशन है इसमें देखिए एजुकेशनल क्वालिफिकेशन दिया गया ग्रेजुएट, ग्रेजुएट होना चाहिए, किसी भी स्ट्रीम से आप ग्रेजुएशन अगर किए हैं तो आप इस पद के लिए आवेदन कर पाएंगे और इसके लिए और अन्यथा और कोई क्राइटेरिया नहीं मांगा गया है। अगर कोई कैंडिडेट से एमबीए डिग्री किया हुआ है उनको प्रेफरेंस दिए जाएंगे, ठीक है। और कोई भी ग्रेजुएट कैंडिडेट से है देश की हर कोने से किसी भी स्टेट, किसी भी यूनियन टेरिटरी से बच्चे जो है इस पद पद के लिए आवेदन कर पाएंगे। किसी भी जो कैंडिडेट इसके लिए किसी प्रकार का डाउट या शंका में मत रहिएगा, ताकि ये बिहार का जो वैकेंसी है तो बिहार बिहार में होगा, ये बिहार की वैकेंसी नहीं है, ये ऑल ओवर इंडिया की वैकेंसी है। इस पद के लिए ऑल ओवर इंडिया से जो हर कोने से बच्चे इस पद के लिए आवेदन कर पाएंगे। यहाँ पे देखिए जो वेबसाइट दिया हुआ है, ये वेबसाइट में आपको आवेदन करना होगा। आवेदन का तिथियाँ यहाँ पे दिया गया है। आवेदन जैसे 9 सितंबर 2022 से लेकर 9 अक्टूबर 2022 तक आप जो है बाकायदा जो ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। यहाँ पे देखिए इस पोस्ट के लिए जो एप्लीकेशन फीस कुछ इस तरह रखा गया है, छः सौ पचास रुपया रखा गया है जो एस सी एस टी और पी डब्ल्यू पी आपका पी डब्ल्यू डी जो कैंडिडेट्स है, और आपका आठ सौ पचास रुपया रखा गया अदर जो कैंडिडेट्स जितने बच गए उनके लिए अदर्स जो है आठ सौ पचास रुपया एप्लीकेशन फीस रखा गया है। नेक्स्ट चलते हैं अभी यहाँ पे देखिए जो कोऑपरेटिव बैंक रिक्रूटमेंट जो इनका इनका जो exam pattern है, exam pattern यहाँ पे जो कोऑपरेटिव बैंक का रिक्रूटमेंट है, इसका जो selection process है जो असिस्टेंट मैनेजर का, यहाँ पे देखिए असिस्टेंट मैनेजर का जो पोस्ट है इसका selection process कुछ इस तरह से रहेगा। देखिए देखिए यहाँ पे उनको देखिए आपका जो यहाँ पे जो असिस्टेंट मैनेजर हो गया, जैसे उनका सैलरी कुछ इस तरह रहेंगे। देखिए उनका जो स्केल अप है, सिर्फ स्केल अप पे छत्तीस हज़ार से लेकर तिरसठ हज़ार आठ सौ चालीस उनका स्केल अप पे रहेगा। ठीक है, जो जो कैंडिडेट जो ग्यारह कैंडिडेट आपका bihar state cooperative bank में जिनको सिलेक्शन किए जाएंगे। यहाँ पे देखिए बट जो सेंट्रल आपका यहाँ पे देखिए जो आपका सेंट्रल कोऑपरेटिव बैंक में जो कैंडिडेट जैसे ट्वेंटी वैकेंसी, जैसे मैंने आपको चार डिस्ट्रिक्ट बताया, चार डिस्ट्रिक्ट देखिए आपका गोपालगंज, नालंदा, आपका सिवान और पूर्णिया में देखिए आपका गोपालगंज में दस वैकेंसी है, आपका नालंदा में दो वैकेंसी है और सिवान में आपका दो वैकेंसी है और पूर्णिया में आपका छः वैकेंसी है, टोटल आपका बीस वैकेंसी। डिस्ट्रीब्यूशन यहाँ ऊपर लिखा हुआ है, आप खुद ही देख सकते हैं। देखिए इसमें बैंक वाइज थोड़ी थोड़ी सैलरी का जो फर्क है, जो गोपालगंज में जो आपका सेंट्रल बैंक है वहाँ आपका जो असिस्टेंट मैनेजर का स्केल अप पे देखिए आपका तेईस हज़ार सात सौ से लेकर बयालीस हज़ार बीस रहेगा जो रिवाइज पे है। बट जो नालंदा जो सेंट्रल बैंक में जो रहेंगे छत्तीस हज़ार से लेकर उनका देखिए तिरसठ हज़ार आठ सौ चालीस रुपया उनका स्केल अप पे रहेगा। सिवान में जो रहेंगे उनका भी छत्तीस हज़ार से लेकर तिरसठ हज़ार आठ सौ चालीस जो स्केल अप पे रहेगा। पूर्णिया में जो रहेंगे देखिए पूर्णिया में जो सेंट्रल बैंक में रहेंगे असिस्टेंट मैनेजर, यहाँ पे चौदह हज़ार पाँच सौ से लेकर आपका पच्चीस हज़ार सात सौ जो अनरिवाइज्ड, ये अनरिवाइज्ड पे है, इसका रिवाइज्ड पे यहाँ पे दिया नहीं है, रिवाइज्ड पे हंड्रेड परसेंट इसका होगा। ठीक है, इसके अलावा जो अन्य भत्ताएं हैं जो बैंक की तरफ से है वो तमाम भत्ताएं जो है आपको जो है लागू होगा। यहाँ पे देखिए जो नेक्स्ट अभी नेक्स्ट जो ये हो गया आपका सबसे जो मैं पहले डिस्कस किया ये आपका असिस्टेंट मैनेजर का। अभी देखिए जो नोटिफिकेशन नंबर आपका पंद्रह सौ, एडवर्टाइज नंबर आपका पंद्रह सौ है, सेम आपका दो अगस्त दो हज़ार बाईस का है। इसमें देखिए टू हंड्रेड फोर्टी फाइव आपका असिस्टेंट जो मल्टीपर्पज, असिस्टेंट जो मल्टीपर्पज जो है टू हंड्रेड फोर्टी फाइव vacancy है। पहले जैसे असिस्टेंट मैनेजर का थर्टी वन वैकेंसी था, ठीक है, यह आपका आ गया टू हंड्रेड फोर्टी फाइव। जैसे मैं इसमें दोहराना चाहूँगा, ये जो दोनों पोस्ट के लिए आपका सिलेक्शन जो प्रोसेस है सेम है, बाकी इवेंट्स तमाम एप्लीकेशन फ़ीस सेम है, ठीक है, सेम एप्लीकेशन फ़ी, बाकी गाइडलाइंस तमाम गाइडलाइंस पूरा जो है सेम है। सिर्फ ये जो वैकेंसी का डिस्ट्रीब्यूशन या जो कंसर्न बैंक है वो अलग है, जिसको मैं इसमें नीचे डिस्कस कर रहा हूँ। यहाँ पे देखिए जो टोटल आपका 245 असिस्टेंट मल्टीपर्पज की जो वैकेंसी है, इसका जो ऑनलाइन आवेदन करने की, जैसे मैंने पहले से बता रखा हूँ, जो असिस्टेंट मैनेजर के लिए सेम ऐसी में है 9 सितंबर 2022 से लेकर 9 अक्टूबर 2022 तक इस पद के लिए आवेदन कर सकते हैं। एप्लीकेशन फीस को भी आप 9 सितंबर से लेकर 9 अक्टूबर 2022 तक जमा कर सकते हैं। इसका भी जो ऑनलाइन एग्जामिनेशन डेट रहेगा नवंबर और दिसंबर टेंटेटिव रहेगा। एक्चुअल जो डेट एंड टाइम और जो वेन्यू होगा, जो प्लेस होगा, वो आपका रिटर्न एग्जामिनेशन का, वो आपका एडमिट कार्ड में आपको पता लग जाएगा, ठीक है। अच्छा, इस दोनों प्रकार की जो पोस्ट के लिए जो कैंडिडेट्स आवेदन कर सकते हैं, यहाँ पे क्लियरली बताया गया है, जैसे इंडियन सिटीजन, सिटीजन जो है इसमें इन्वाइटेड है, मतलब भारत आप भारत के जो नागरिक है, चाहे वो महिला हो चाहे वो पुरुष कैंडिडेट्स हो, किसी भी राज्य से किसी भी मोहल्ले से जो है इस, इस पद के लिए आवेदन कर सकते हैं। यहाँ पे देखिए बैंक दो टाइप का बैंक दिया हुआ है, जैसे बिहार आपका स्टेट कोऑपरेटिव बैंक है, दूसरी आपका डिस्ट्रिक्ट सेंट्रल जो कोऑपरेटिव बैंक है। तो ये दोनों प्रकार की जो बैंक में जो वैकेंसी है, ठीक है। अभी इसमें देखिए हम जो चर्चा करेंगे यहाँ, देखिए आपका जो यहाँ पे जो असिस्टेंट का जो असिस्टेंट का जो पोस्ट का जो वैकेंसी है, देखिए सबसे पहले जैसे आपका यहाँ पे देख, देख सकते हैं, जैसे आपका बिहार बिहार कोऑपरेटिव बैंक जो बैंक के अंदर जो वैकेंसी है, ठीक है। यहाँ पे देखिए वो 26 इसमें वैकेंसी है, जो आपका bihar state cooperative bank के अंदर 26 वैकेंसी है, उसका डिस्ट्रीब्यूशन यहाँ पे दिया गया है। जैसे जनरल 10 हो गया, ईडब्ल्यूएस इकोनॉमिकल वीकर सेक्शन 3 हो गए, एमबीसी आपका माइनॉरिटी एंड बैकवर्ड क्लासेस के जो कैंडिडेट्स है उसके 6 हो गए, बैकवर्ड क्लासेस 3 हो गए, आपका डब्ल्यू आपका डब्ल्यूबीसी जो है वो उनके लिए आपका एक वैकेंसी है, एससी शेड्यूल कास्ट के लिए 3 वैकेंसी, एसटी के लिए वैकेंसी नहीं है। टोटल 26 वैकेंसी आपका बिहार स्टेट कॉपरेशन जो, जो कोऑपरेटिव बैंक के अंदर। इसके अलावा 26 को छोड़कर बाकी जो 219 वैकेंसी यहाँ पे आप देख सकते हैं, जो असिस्टेंट का वैकेंसी है, ये आपका 20 डिस्ट्रिक्ट 20 जो 20 जिले जिले के अंदर जो आपका सेंट्रल कोऑपरेटिव बैंक है उसमें आपका जो असिस्टेंट मल्टीपर्पज का जो वैकेंसी है 219 वैकेंसी है, ठीक है। उसमें 20 जो जिले हैं उसमें देखिए टोटल वैकेंसी देखिए आपका जन जो आपका 219 वैकेंसी आपका सेंट्रल बैंक का जो वैकेंसी है, जैसे 20 जिले के अंदर, उसमें देखिए जनरल के लिए इसमें 103 वैकेंसी है, आपका ईडब्ल्यूएस 21 वैकेंसी है, एससी के लिए 37 वैकेंसी, एसटी आपका 19 वैकेंसी, एमबीसी 4 वैकेंसी, बीसी आपका 30 वैकेंसी, आपका डब्ल्यूबीसी जो है आपका जो कैटेगरी में जो आते हैं उनके लिए 5 वैकेंसी रखा गया है। उसमें देखिए कौन सी कौन सी जिले है, जो 20 जिले के अंदर कौन सी कौन सी जिला है, जैसे मैं यहाँ पे आपको विस्तृत रूप से आपको दिखाऊंगा, ठीक है। यहाँ पे जैसे जैसे मैं बात करना चाहूँगा, यहाँ पे देख सकते हैं। अच्छा, ये जो पोस्ट है आपका असिस्टेंट पोस्ट के लिए आपको ग्रेजुएशन चाहिए, किसी भी स्ट्रीम से, आर्ट्स साइंस कॉमर्स किसी भी स्ट्रीम से अगर आप ग्रेजुएट है तो आप, आप जो है इस पद के लिए आवेदन कर पाएंगे। इसमें और क्लियरली बताया गया है कोई अगर एमबीए वगैरह स्टूडेंट है उनको प्रेफरेंस ज़्यादा दिए जाएंगे। इसमें जो ऑनलाइन जो डेट रहेगा सेम रहेगा, जैसे मैंने पहले से बता चुका हूँ। एप्लीकेशन फीस भी दोनों पोस्ट के लिए सेम है, ठीक है। तो इसमें कोई दोहराने की और बात नहीं है। जैसे यहाँ पे देख सकते हैं, जैसे एस सी एस टी आपका पी डब्ल्यू डी कैंडिडेट्स है, देखिए उनके लिए छः सौ पचास रुपया रखा गया है। बाकी जितना अदर कैटेगरी के जितना भी कैंडिडेट्स है आठ सौ पचास रुपया उनका ऑनलाइन जो फीस रखा गया है। यहाँ पे नेक्स्ट आपका जो पेमेंट होगा, पेमेंट जो ऑनलाइन जब, जब आप आवेदन करेंगे उसी दौरान आपको एक पेमेंट का गेटवे वहाँ पे मिलेगा और पेमेंट गेटवे में जो आपको ऑनलाइन पे करना होगा, नेट बैंकिंग, आपका क्रेडिट कार्ड, डेबिट कार्ड या अदर किसी यूपीआई एड्रेस से आप जो है अपना पेमेंट कर सकते हैं। नेक्स्ट यहाँ पे देख सकते हैं, जैसे आपका कॉल लेटर इसमें क्लियरली बताया गया है, कोई भी कॉल लेटर आपको बाई पोस्ट आपके पास भेजा नहीं जाएंगे। आप जो आपका बिहार स्टेट आपका जो कोऑपरेटिव जो बैंक, बैंक का जो वेबसाइट है, जैसे यहाँ पे जो वेबसाइट दिया गया है, इसी वेबसाइट में जो एग्जाम डेट का कम से कम 10 से 15 दिन पहले इसको अपलोड कर दिया जाएगा और उसी रिगार्ड में आपको एक एसएमएस भी आपको जो एक्टिव आपका जो रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर है उसमें एक एसएमएस दे, दे दिया जाएगा, ताकि आप टाइम से जैसे आपको मैसेज मिलते ही आप अपना एडमिट कार्ड जो है डाउनलोड कर सकते हैं और उसमें दिए हुए डिटेल्स को आप समझ सकते हैं। आपका एग्जाम सेंटर कहाँ रहेंगे, आपका जो रिटर्न जो एग्जामिनेशन का डेट क्या होगा और टाइम क्या रहेंगे, ठीक है, और कितना टाइम पे आपको पहले जो एग्जाम सेंटर से पहुंचना होगा, ये तमाम डायरेक्शन जो है उस, उसके अंदर होगा। यहाँ पे देखिए जो, जो नोटिफिकेशन आपका मैनेजिंग डायरेक्टर जो bihar state cooperative bank जो है उनकी तरफ से नोटिफिकेशन जारी किया गया है। यहाँ पे देखिए जो जैसे मैंने बत-, बो-, बोला कि आपका जैसे 245 जो आपका असिस्टेंट की वैकेंसी है, यहाँ पे देख सकते हैं, जैसे सबसे पहले आपका जो 26 वैकेंसी उसके अंदर आपका बिहार स्टेट कोऑपरेटिव जो बैंक के अंदर, इसमें पहले बता चुका हूँ। यहाँ पे देखिए जो 20 डिस्ट्रिक्ट कौन सी कौन सी है। अच्छा, असिस्टेंट की आपका सैलरी देखिए, यहाँ पे सैलरी जो कुछ इस तरह है, 17,900 से लेकर आपका 47,920, ये आपका रिवाइज्ड पे है, ये आपका स्केल अप पे है, ओनली आपका स्केल अप पे है जो बेसिक पे है। इसके अलावा जो अन्य भत्ताएं हैं, जो आपका कंसर्न बैंक के हिसाब से जो अन्य भत्ताएं, तमाम भत्ताएं जो है वो लागू होंगे आपको, ठीक है। यहाँ पे नेक्स्ट बात करते हैं जो 20 डिस्ट्रिक्ट, जो कौन, जो 20 डिस्ट्रिक्ट के अंदर देखिए यहाँ पे देख सकते हैं जो असिस्टेंट का असिस्टेंट जो मल्टीपर्पज की जो वैकेंसी है 219 का वैकेंसी, वो 20 डिस्ट्रिक्ट कौन सी कौन सी है, हर एक डिस्ट्रिक्ट वाइज वैकेंसी यहाँ पे दिया गया है और हर एक जो बैंक वाइज सैलरी स्ट्रक्चर भी यहाँ पे दिया गया है, ताकि आपको किसी प्रकार का इसमें डाउट ना रहे, ठीक है। यहाँ पे जैसे अभी मैं इसको दिखाना चाहूँगा, सबसे पहले आपका डिस्ट्रिक्ट जो है यहाँ पे देख सकते हैं जो सेंट्रल बैंक कटिहार, जो आपका सेंट्रल बैंक कटिहार जो डिस्ट्रिक्ट है वहाँ पे देखिए टोटल वैकेंसी आपका 5 है। 5 में से एससी के लिए देखिए एक दिया गया है, बीसी के लिए एक, एमबीसी के लिए एक और आपका जनरल कैटेगरी के लिए 2 दिया गया है। बट आपका डिस्ट्रिक्ट जैसे कटिहार सेंट्रल बैंक में जो आज जिनका अपॉइंटमेंट होगा एज ए असिस्टेंट के तौर पे, यहाँ पे देख सकते हैं 17,900 से लेकर 47,920 जो रिवाइज्ड पे स्केल रहेगा, उसके अलावा अन्य बताएँ जो एज पर जो बैंक है वो लागू होगा। वहाँ पे नेक्स्ट बैंक आपका औरंगाबाद से जो बैंक है उसमें देखिए नाइन वैकेंसी है, उनका यहाँ पे सैलरी स्ट्रक्चर भी दिया गया है, आप इसको देख सकते हैं। आपका जैसे सुपौल डिस्ट्रिक्ट हो गया, वहाँ पे देखिए टोटल चार वैकेंसी है। आपका जो जो नावड़ा जो नावड़ा डिस्ट्रिक्ट है वहाँ पे देखिए आपका चौदह वैकेंसी है। जो मुंगेर डिस्ट्रिक्ट है वहाँ पे तेरह वैकेंसी है। गोपालगंज की देखिए यहाँ पे दस वैकेंसी है। नालंदा नालंदा की देख सकते हैं आप जो बारह वैकेंसी है। मगध का यहाँ पे देख सकते हैं जो टोटल सोलह वैकेंसी है, इसका डिस्ट्रीब्यूशन जो है खुद ही यहाँ पे आप अपना जो है कैटेगरी वाइज आप जिस कैटेगरी में आते हैं यहाँ पे देखिए ऊपर कैटेगरी लिखा है, उस कैटेगरी वाइज अपना वैकेंसी को आप, आप जो है देख सकते हैं। जैसे यहाँ पे देख सकते हैं नेक्स्ट डिस्ट्रिक्ट जो आपका सासाराम, सासाराम का वैकेंसी यहाँ पे देख सकते हैं। जैसे सासाराम सेंट्रल जो कोऑपरेटिव बैंक है वहाँ पे बीस वैकेंसी है। आरा की जो वैकेंसी है ट्वेंटी थ्री वैकेंसी है। भागलपुर की वैकेंसी यहाँ पे टेन वैकेंसी है। पाटलिपुत्र देखिए यहाँ पे दस वैकेंसी है। उसी तरह हर एक बैंक का इसमें सैलरी स्ट्रक्चर यहाँ पे देखिए डायने साइड में जो सैलरी स्ट्रक्चर दिया गया है, जो स्केल अप पे दिया गया है, इसके अलावा जो कंसर्न बैंक का जो अन्य भत्ताएं हैं वो आपको कंसर्न बैंक के हिसाब से मिलेगा। यहाँ पे देख सकते हैं जैसे कंगारिया थर्टीन में आपका कंगारिया, यहाँ से लेकर देखिए आपका कंगारिया के लिए नौ वैकेंसी है। सिवान का देखिए वैकेंसी आपका बारह है। पूर्णिया का वैकेंसी आपका ग्यारह वैकेंसी है। समस्तीपुर का जैसे वैकेंसी आपका छः वैकेंसी, वैशाली का वैकेंसी आप नौ वैकेंसी है। आपका रो, जो रोहिका का वैकेंसी यहाँ पे देख सकते हैं दस वैकेंसी है। आपका बेटिया का वैकेंसी आठ है और सीतामढ़ी जो आपका देखिए ये, ये भी आपका आठ वैकेंसी है। टोटल वैकेंसी टोटल वैकेंसी यहाँ पे देख सकते हैं दो, दो सौ उन्नीस वैकेंसी है। ठीक है, हर एक बैंक वाइज यहाँ पे स्केल अप पे यहाँ पे दिया गया है, जो आप खुद इसको देख सकते हैं। ठीक है, बाकी ऐसे दोबारा इसको थोड़ा मैं दोहराता हूँ, जैसे असिस्टेंट मैनेजर और आपका ये जो असिस्टेंट मल्टीपर्पज का जो वैकेंसी के लिए selection process दोनों के लिए सेम है, आपका exam pattern दोनों के लिए सेम है। ठीक है, इसमें कोई चेंजेस नहीं है। ठीक है, दोबारा दोहरा रहा हूँ, इस जो वैकेंसी के लिए ऑल ओवर इंडिया से जो कैंडिडेट्स इस पद के लिए आवेदन कर पाएंगे, किसी प्रकार का आप जो है शंका या सवाल आपका मन में नहीं होना चाहिए। देखिए अलॉटमेंट जो बैंक होगा इसमें देखिए जैसे बीस तरह के बैंक दिए गए हैं, जैसे असिस्टेंट मैनेजर के लिए आपका पांच बैंक, पांच बैंक में वैकेंसी है और उस, इसमें देखिए इक्कीस बैंक का वैकेंसी आपका असिस्टेंट मल्टीपर्पज के लिए, बट आपका जो बैंक का जो सिलेक्शन होगा वो आपका मेरिट के आधार पर होगा। आपका एक प्रीफर एक तो रहेगा, एक रहेगा आपका प्रेफरेंस, दूसरा आपका मेरिट लिस्ट के आधार पर आपको जो है बैंक अलर्ट किए जाएंगे, कौन सी बैंक आपको मिलेगा। ठीक है, ये दोनों चीज़ को ध्यान में रखा जाएगा, एक तो मेरिट लिस्ट, दूसरा आपका प्रेफरेंस। ठीक है, और एजुकेशनल क्वालिफिकेशन जैसे मैं बता चुका हूं, बट एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की अगर बात करें, जो ग्रेजुएशन दोनों पोस्ट के लिए आपको ग्रेजुएशन, सिंपली ग्रेजुएशन चाहिए, कोई जो परसेंटेज इसमें जो स्पेसिफाई नहीं किया गया है। ठीक है, बट असिस्टेंट मैनेजर के लिए बोला गया है कि अगर कोई एमबीए कैंडिडेट इसके लिए आवेदन करता है तो उसको प्रेफरेंस दिए जाएंगे। ठीक है, आपका जो एजुकेशनल क्वालिफिकेशन देखिए एज ऑन डेट जो एक अगस्त दो हज़ार बाईस तक आपका तमाम एजुकेशनल क्वालिफिकेशन जो है वो कंप्लीट हो जाना चाहिए। मतलब आपका मार्कशीट, प्रोविजनल सर्टिफिकेट आपका एक अगस्त दो हज़ार बाईस तक आपका हाथ में होना चाहिए। ठीक है, आपको मिला हुआ होना चाहिए। उसके साथ यहाँ पे देखिए डीसीए, आपका डीसीए देखिए दोनों पोस्ट के लिए आपका DCA diploma in computer application होना अनिवार्य है। ठीक है, तभी आप जो है आप काम कर पाएंगे, बैंक, बैंक में काम कर पाएंगे। यहाँ पे देखिए age limit, age limit, age limit में देखिए जो है एक अगस्त 2022 तक ये है आपका, आपके लिए क्रूशियल डेट है। इसी डेट के आधार पर आपका मिनिमम एज लिमिट और मैक्सिमम निम्नतम जो आयु है और अधिकतम आयु दोनों चीज़ इसी इसी डेट के आधार पर आपको काउंट किए जाएंगे। यहाँ पे देख सकते हैं जो मिनिमम आयु रखा गया है, यहाँ पे अठारह साल रखा गया है, ठीक है, मिनिमम आयु 18 साल और इसमें मैक्सिमम आयु जो है 33 साल। ये दोनों पोस्ट के लिए सेम है। जो एज लिमिट की अगर बात करूँ दोनों पोस्ट के लिए सेम है और जो रिलैक्सेशन है वो भी आपका दोनों पोस्ट के लिए सेम है। जैसे जो कैंडिडेट आपका शेड्यूल कास्ट या शेड्यूल ट्राइब से अप्लाई करेंगे वो कैंडिडेट्स देखिए thirty three plus five five years का रिलैक्सेशन है, थर्टी थ्री प्लस फाइव मतलब थर्टी एट ईयर्स तक इस पद के लिए आवेदन कर पाएंगे। सेकंड यहाँ पे देख सकते हैं जो अदर बैकवर्ड क्लासेस से जो जो कैंडिडेट्स आवेदन करेंगे, जैसे आपका M B minority backward classes हो गया, जो यहाँ पे डब्ल्यू बी सी आपका बी सी हो गया, उनको थ्री इयर्स का रिलैक्सेशन है, थ्री ईयर के साथ मतलब छत्तीस साल तक इस पद के लिए आप, आप लोग आवेदन कर पाएंगे। पर्सन विथ डिसेबिलिटी जो है उनके लिए दस साल अतिरिक्त छूट दिया गया है, ठीक है। यहाँ पे नेक्स्ट यहाँ पे बात करेंगे जो स्टाफ है, स्टाफ अगर कोई ऐसे इस तरह की जो आपका जो कोऑपरेटिव जो बैंक का अगर कोई स्टाफ है वो अगर वो इस पद के लिए आवेदन करते हैं उनको उनको पाँच साल का जो एज रिलैक्सेशन उनको जो है दिया जाएगा, डिपार्टमेंटल जो कैंडिडेट्स है। यहाँ पे देखिए जो सिलेक्शन प्रोसेस, सिलेक्शन प्रोसेस जैसे जैसे दोनों के लिए सेम है, जैसे मैं बताना चाहूँगा दोनों पोस्ट के लिए। सबसे पहले आपका प्रीलिम्स होगा, जो प्रीलिम्स रहेगा उसका कुछ स्ट्रक्चर ऐसे रहेंगे। देखिए जो प्रीलिम्स होगा वो प्योरली आपका ऑब्जेक्टिव टाइप होगा और मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस होंगे, ठीक है। और ये जो आपका जो इसमें क्या कहते हैं जो प्रीलिम्स है, प्रीलिम्स में देखिए स्ट्रक्चर जो exam pattern है कुछ इस तरह रहेंगे। देखिए यहाँ पे आपका इंग्लिश लैंग्वेज का यहाँ पे देख सकते हैं थर्टी नंबर ऑफ क्वेश्चन होंगे, थर्टी क्वेश्चन होंगे और जो मीडियम रहेगा वो इंग्लिश रहेगा, ठीक है। और उसके लिए ट्वेंटी मिनट आपको समय दिए जाएंगे। यहाँ पे देखिए नेक्स्ट आपका क्वांटिटी जो क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड रहेगा thirty five question thirty five mark का होंगे, बट इसका जो क्वेश्चन पेपर आपका दोनों लैंग्वेज पे होंगे, इंग्लिश और हिंदी दोनों मीडियम पे होंगे। जो लैंग्वेज आपको प्रीफर करता है उसी हिसाब से आप क्वेश्चन पेपर को चूज कर सकते हैं। यहाँ पे देखिए आपका ट्वेंटी मिनट्स का समय अवधि दिया जाएगा। थर्ड में यहाँ पे जो रीजनिंग एबिलिटी देखिए थर्टी फाइव क्वेश्चन होंगे और थर्टी फाइव मार्क का होगा। क्वेश्चन पेपर बिलिंगुअल होंगे, बोथ लैंग्वेज में होंगे, हिंदी और इंग्लिश, और ट्वेंटी मिनट का आपको समय दिए जाएंगे। टोटल देखिए नंबर ऑफ क्वेश्चन आपका सौ क्वेश्चन होंगे, आपका मिनिमम जो मार्क होगा सौ मार्क, मतलब हर एक हर एक एक, एक हर एक जो क्वेश्चन का मूल्य एक अंक का होगा, ठीक है। और आपको उसको सॉल्व करने के लिए आपको साठ मिनट का समय दिया जाएगा, एक घंटा का समय अवधि दिया जाएगा, ठीक है। यहाँ देखिए अगर हर एक जो सही सही आंसर के लिए, करेक्ट आंसर के लिए आपको आपको एक मार्क दिए जाएंगे और हर एक गलत आंसर के लिए आपको जीरो पॉइंट टू फाइव, हर हर एक जो गलत आंसर के लिए आपका जीरो पॉइंट टू फाइव मार्क जो है आपका कटौती किए जाएंगे, ठीक है। ये आपका जो है प्रीलिम्स एग्जामिनेशन है, ठीक है। उसके बाद जो बच्चों को शॉर्टलिस्ट किया जाएगा मेन रिटन एग्जामिनेशन के लिए, ठीक है, वो मेन रिटर्न एग्जामिनेशन का कुछ एग्जाम पैटर्न कुछ इस तरह रहेंगे। यहाँ पे आप देख सकते हैं, जैसे मेन रिटर्न एग्जाम या आप लोग देख सकते हैं आपका 200 मार्क रहेगा, 200 क्वेश्चंस रहेंगे। ठीक है, और समय अवधि आपको 2 घंटे के समय दिए जाएंगे। यहाँ पे देखिए सबसे पहला आपका रीजनिंग, आपका नंबर ऑफ क्वेश्चन 40 रहेगा, 50 मार्क का रहेगा आपका रीजनिंग जो रहेगा। इसमें देखिए आपका जो क्वेश्चन पेपर होंगे दोनों लैंग्वेज पे, जैसे बंगाल होगा, इंग्लिश और हिंदी में होंगे, इसके लिए समय आपको 30 मिनट दिए जाएंगे। नेक्स्ट जो नेक्स्ट आपका कंप्यूटर नॉलेज जो होगा, नंबर ऑफ क्वेश्चन यहाँ पे देख सकते हैं 40 क्वेश्चन होंगे जो 20 मार्क का आपका जो दिए जाएंगे। ठीक है, ये भी आपका क्वेश्चन जो है दोनों लैंग्वेज में होंगे, इंग्लिश और हिंदी, और 20 मिनट का समय आपको दिए जाएंगे। थर्ड यहाँ पे देख सकते हैं जनरल अवेयरनेस, जिसके ऊपर 40 क्वेश्चन आपका 40 मार्क का क्वेश्चन होगा, क्वेश्चन पेपर इंग्लिश और हिंदी में होंगे और 20 मिनट का समय आपको दिए जाएंगे। ठीक है, यहाँ पे एक चीज़ जो है देखिए इसको ध्यान दीजिए, जो फोर ए फोर ए और फोर बी दिया है, ठीक है, ये दोनों में से आपको कोई एक ही चूज करना होगा। ठीक है, एक ही पेपर का आप आंसर करना होगा, दोनों का नहीं करना होगा। जैसे आप फोर ए को भी चूज कर सकते हैं या फोर बी को भी चूज चूज कर सकते हैं। ठीक है, देखिए इंग्लिश लैंग्वेज का अगर आप चूज चूज करते हैं तो इंग्लिश लैंग्वेज के ऊपर आपको 40 क्वेश्चन 40 मार्क रहेगा और वो क्वेश्चन रहेगा केवल मात्र इंग्लिश में रहेगा। अगर आप फोर बी का ऑप्शन चूज करते हैं, जैसे हिंदी लैंग्वेज के ऊपर आप अगर टेस्ट देना चाहते हैं, जैसे इसमें 40 क्वेश्चन रहेगा, 40 मार्क रहेगा और क्वेश्चन पेपर आपको ऑब्वियसली आपका हिंदी का होगा। ठीक है, ये दोनों में से आपको एक को चूज करना होगा, जिसके लिए आपको 20 मिनट समय दिए जाएंगे। पांचवा यहाँ पे देखिए जो मेंस में जो पांचवा पॉइंट रहेगा, जो टॉपिक रहेगा आपका क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड रहेगा, इसमें 40 क्वेश्चन रहेंगे, 50 मार्क का होगा, क्वेश्चन पेपर बिंगुअल होंगे, हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में होंगे, इसके लिए समय आपको 30 मिनट दिए जाएंगे। ठीक है, टोटल जो आपका क्वेश्चन 200 मार्क का होगा, दो सौ नंबर ऑफ क्वेश्चन 200 रहेंगे, दो घंटा समय अवधि आपको दिए जाएंगे। दोबारा देखिए और एक बार मैं दोहरा देता हूं, जैसे असिस्टेंट मैनेजर और असिस्टेंट जो मल्टीपर्पज है दोनों का जो एग्जाम पैटर्न बिल्कुल सेम है। ठीक है, बट क्वेश्चन का जो लेवल है थोड़ा सा उसमें फ़र्क हो सकता है। ठीक है, यहाँ पे देखिए जो पेनल्टी है, इसके लिए भी जो मेन रिटर्न एग्जामिनेशन का जो पेनल्टी है, इसमें हर एक सही आंसर जो यहाँ पे जो गलत आंसर के लिए वन फोर्थ मार्क, जितना मार्क उसका टोटल मार्क होगा एक जो क्वेश्चन का, उसका वन फोर्थ मार्क जो है वो डिडक्ट कर दिए जाएंगे, मतलब कटौती की जाएगी। ठीक है, नेक्स्ट पॉइंट आपका document to produce at the time of आपका आइडेंटिटी वेरिफिकेशन। जब आप एडमिट कार्ड नहीं, जब आप पहुंचेंगे एग्जाम सेंटर में पहुंचेंगे, तब सबसे पहले आपका आइडेंटिटी वेरिफिकेशन होगा। सबसे पहले आपको आइडेंटिफाई किया जाएगा, आप जो जो जिनको एडमिट कार्ड दिया गया है आप वही कैंडिडेट है या नहीं है। ठीक है, तो उसके लिए आपको photo ID, admit card, admit card और एक, कम से कम एक जो है गवर्नमेंट फोटो आईडी जिसके ऊपर आपका जैसे वोटर कार्ड, आधार कार्ड, आपका कॉलेज या, या इंस्टीट्यूट से या यूनिवर्सिटी से इशू किया, किया गया कोई आइडेंटिटी कार्ड अगर आपके पास है, फोटो के साथ होना चाहिए। ड्राइविंग लाइसेंस जैसे आपका राशन कार्ड, जैसे इस तरह की, जैसे बैंक पासबुक इस तरह की जिसके अंदर आपका फोटो भी होना अनिवार्य है। ठीक है, नेक्स्ट अभी बात करते हैं आपका जो बायोमेट्रिक डाटा कैप्चरिंग भी किया जाएंगे। ठीक है, जब आप ऑनलाइन जो एग्जामिनेशन के लिए जाएंगे और आपका वेरिफिकेशन होगा, आपका जो बायोमेट्रिक डाटा जो है कैप्चरिंग होगा। ठीक है, बायोमेट्रिक डाटा में कैप्चरिंग होगा, जैसे आपका फिंगरप्रिंट्स जो है स्कैन किए जाएंगे, ठीक है, और सेम पर्सन, ताकि कोई पर्सन जो है प्रीलिम्स के लिए कोई आ रहा है दूसरा, और आपका मेंस के लिए कोई दूसरा बंदा आ रहा है, इस तरह से ये तमाम जो गलतियों को, ये तमाम जो जो चीटिंग को रोकने के लिए इस तरह की जो है स्टेप लिया गया है, जो कि एक बहुत बेहतरीन स्टेप है, ताकि जो ओरिजिनल जो कैंडिडेट्स है वो अपना जो है वो एग्जाम सेंटर में पहुंचे और वो अपना एग्जाम दे। यहाँ पे देखिए कुछ एग्जाम सेंटर्स यहाँ पे जो है अलर्ट किया गया है। ऑनलाइन एग्जाम सेंटर्स यहाँ पे वेरियस सेंटर्स दिया गया है। इसी सेंटर से सिर्फ आप एक सेंटर चूज कर सकते हैं। तो एग्जाम सेंटर को चूज करते समय बड़े ध्यानपूर्वक आपको चूज करना होगा, क्योंकि एक ही प्रेफरेंस आपको दिया गया है, ठीक है। जैसे ऑनलाइन आवेदन सिर्फ एक ही फॉर्म आप आवेदन कर पाएंगे और एग्जाम सेंटर आप एक ही चूज कर पाएंगे। जैसे यहाँ पे देखिए बिहार के अंदर तमाम जो एजुकेशन आपका एग्जाम सेंटर, जैसे आपका आरा हो गया, यहाँ पे देखिए आरा आपका भागलपुर, यहाँ पे देखिए आपका आरा भागलपुर हो गया, दरभंगा हो गया, गया हो गया, मुजफ्फरपुर हो गया, नेक्स्ट यहाँ पे आपका पटना और पूर्णिया। यहाँ पे देखिए जो आपका एग्जाम सेंटर दिए गए हैं, एग्जाम सेंटर टोटल आपका हो गया सात एग्जाम सेंटर्स दिए गए हैं। जो कैंडिडेट्स जो सेंटर उसको प्रीफर करता है वो अपना चॉइस कर सकते हैं, बट आपको एग्जाम सेंटर एक ही चूज करना होगा, ठीक है। बाद में अगर किसी प्रकार एग्जाम सेंटर को चेंज करने के रिगार्डिंग अगर आप कोई रिक्वेस्ट भेजते हैं तो रिक्वेस्ट आपका मान्य नहीं होगा। यहाँ पे देखिए जो आपका जो डिसेबल जो कैंडिडेट्स है, जो दिव्यांग कैंडिडेट्स है, या जो विकलांग जो कैंडिडेट्स है, जिनका जो बेंचमार्क डिसेबिलिटी है और मोर देन फोर्टी परसेंट जो डिसेबल कैंडिडेट्स है, उनके लिए कुछ गाइडलाइंस है। जो कैंडिडेट्स लो विजन कैंडिडेट्स है या जो जिनका राइटिंग लिमिटेशन है, राइटिंग लिमिटेशन मतलब जैसे कि लिखने में कोई कैंडिडेट्स ऐसा हो कि थोड़ी बहुत लिख सकता है, पाँच मिनट दस मिनट लिख सकता है, उसके बाद लिख नहीं सकता, अगर राइटिंग का लिमिटेशन है, इस तरह की जो कैंडिडेट्स है, या कोई कैंडिडेट ऐसा हो जो लिख नहीं पा रहा हो, इस तरह के अगर कोई कैंडिडेट होगा तो उनको स्क्राइब या श्रुतलेखक का इसमें जो है एक दिया गया है, अपॉर्चुनिटी दिया गया है, बट उसके लिए आपको जो है ऑनलाइन आवेदन करते समय आपको वो डिटेल्स आपको भेजना होगा, वो रिक्वेस्ट आपको भेजना होगा। यहाँ पे कुछ डिटेल्स जैसे दिया गया गाइडलाइंस पर आपका पर्सन जो डिसेबिलिटी पर्सन है वो किस तरह से जो स्क्राइब यूज कर पाएंगे, स्क्राइब का बेनिफिट कैसे उनको मिल पाएगा, तमाम जानकारी यहाँ पे दिया गया है। जो आपका डिसेबिलिटी कैंडिडेट से देखिए यहाँ पे पेज को मैं स्क्रॉल कर रहा हूँ, स्लोली स्क्रॉल कर रहा हूँ, आप वीडियो को पॉज कीजिए, रोकिए और आप जो है इसको पढ़ सकते हैं, आराम से पढ़ सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे कुछ गाइडलाइंस दिए गए हैं, ठीक है, जनरल इंस्ट्रक्शंस कुछ दिए गए हैं जो मोस्टली मैंने इसमें इंपॉर्टेंट पॉइंट में उसको मैं कवर कर रहा हूं, ठीक है। जिनको विस्तृत रूप से इस नोटिफिकेशन को पढ़ना है, कंप्लीट इस नोटिफिकेशन को पढ़ना है, आप वीडियो को जो पॉज करके आप पढ़ सकते हैं। देखिए इस पोस्ट में अंत में जो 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 कैंडिडेट आपका सिलेक्शन होगा, ठीक है, जो कैंडिडेट आपका सिलेक्शन होगा, जैसे आपका प्रीलिम्स और मेन, ये दोनों चीज़ को मद्देनजर रखते हुए आपका फाइनल मेरिट लिस्ट बनेंगे। और जो कैंडिडेट सिलेक्शन होगा सबसे पहले वन ईयर का वो प्रोबेशन पीरियड में रहेंगे, ठीक है। और प्रोबेशन पीरियड के अंदर उनको प्रॉपरली ट्रेंड किया जाएगा, कंप्यूटर एफिशिएंसी तमाम चीज़ें उनको चेक की जो है उसको किए जाएंगे, जो है उनको स्किल्ड किए जाएंगे, ताकि जो प्रोबेशन पीरियड से निकलने के बाद ट्रेनिंग प्राप्त करने के बाद बैंक में आराम से अपना कार्यभार वो संभाल सके, ठीक है। यहाँ पे देखिए जो क्लियरली जो इसमें बताया गया है, not more than one application, कोई भी जो कैंडिडेट से एक ही एप्लीकेशन से दो एप्लीकेशन अप्लाई नहीं कर सकता है, ठीक है। क्लियरली इसमें बताया गया है एक से ज़्यादा एप्लीकेशन आप नहीं कर पाएंगे, ठीक है। बट कोई कैंडिडेट अगर चाहे, देखिए यहाँ पे असिस्टेंट मैनेजर का जो नोटिफिकेशन वो अलग दिया था चौदह सौ, जैसे आपका वन फोर नाइन नाइन है, और जो असिस्टेंट मल्टीपर्पज का इसका नोटिफिकेशन नंबर आपका पंद्रह सौ है। तो दोनों पोस्ट के लिए आप अलग अलग भर सकते हैं, अप्लाई कर सकते हैं, बट एक ही पोस्ट के लिए दो बार एप्लीकेशन आप नहीं भर सकते। एक बार भर दिया, कोई गलत गलती हो गया, सबमिट कर दिया, दोबारा फिर भर दूं, ऐसे अगर आप सोचते हैं तो बिल्कुल भी नहीं कर पाएंगे। यहाँ पे नेक्स्ट जो बात करेंगे, यहाँ पे देखिए how to apply. How to apply में सबसे पहले आपको रजिस्ट्रेशन करना होगा। जो आपका वेबसाइट है जहाँ पे जो दिया गया है, सबसे पहले देखिए आपका जैसे आपका जो है एप्लीकेशन को आपका रजिस्ट्रेशन करना होगा। रजिस्ट्रेशन करते ही आपका यूजर आईडी और पासवर्ड मिल जाएंगे, उसके जरिए जो है आप एप्लीकेशन को सबमिट कर सकते हैं। सबमिट करने के दौरान आपका पेमेंट का गेटवे मिलेगा। पेमेंट जो जो फीस बताया गया वो फीस को आपको ऑनलाइन नेट बैंकिंग के जरिए क्रेडिट कार्ड, डेबिट कार्ड या यूपीआई के आईडी के थ्रू आप जो है इसको जमा कर सकते हैं। उसके बाद देखिए आपका डॉक्यूमेंट पेमेंट, आपका देखिए पेमेंट जो होने के बाद, फीस पेमेंट होने के बाद आप जो है डॉक्यूमेंट को स्कैन करके अपलोड करना है। उसमें देखिए जो आप डॉक्यूमेंट को स्कैन करके जो अपलोड करेंगे, यहाँ पे देखिए 9 सितंबर 2022 से लेकर आपका 9 अक्टूबर 2022 के बीच में आपको करना होगा। यहाँ पे देखिए तमाम इससे जो कैसे अपलोड करेंगे, कैसे स्कैन करेंगे, कौन सी कौन सी डॉक्यूमेंट को स्कैन किया जाएगा, ठीक है। जैसे आपका फोटोग्राफ, आपका सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है आपका फोटोग्राफ हो गया, आपका सिग्नेचर हो गया, ठीक है। यहाँ पे ये जो तमाम चीज़ों को स्कैन किया जाएगा, प्रॉपरली स्कैन किया जाएगा, ठीक है। और किस तरह से कितनी साइज में आप स्कैन करेंगे, फोटोग्राफ का साइज क्या होना चाहिए, आपका सिग्नेचर का कौन सी इंक से होना चाहिए, इसमें देखिए आपका सिग्नेचर जैसे ब्लैंक इंक का दिया हुआ है, तमाम जानकारी इसमें दिया गया है। जो कैंडिडेट इसको मतलब कंप्लीट इन्फॉर्मेशन के तौर पर पढ़ना चाहते हैं वो इसको पढ़ सकते हैं। नेक्स्ट देखिए यहाँ पे दूसरी एक चीज़, जैसे आपका जो आपका जो एप्लीकेशन रजिस्ट्रेशन, एप्लीकेशन रजिस्ट्रेशन जो जो कैंडिडेट्स अपना पर्सनल जो लैपटॉप या मोबाइल से अगर भरना चाहेंगे, ये यहाँ पे जो डायरेक्शन से दिए गए हैं आपका रजिस्ट्रेशन करने का जो प्रोसेस यहाँ पे बताया गया है, कैसे कैसे आपको जो प्रोसेस करना होगा, तो इसको आप एक बार पढ़ लेंगे तो आप आराम से इसको जो प्रोसेस कर सकते हैं। यहाँ पे देखिए असिस्टेंट के लिए, असिस्टेंट और असिस्टेंट मैनेजर दोनों के लिए देखिए फीस सेम तरीके से रखा गया है, छः सौ पचास रुपये आपका एस सी एस टी और पी डब्ल्यू डी। और देखिए यहाँ पे देख सकते हैं जो आपका आठ सौ पचास रुपया जो अदर्स कैंडिडेट्स के लिए इसमें रखा गया है और ऑनलाइन आप जो है इस पद को पद के लिए आप फीस भर सकते हैं। यहाँ पे देखिए कुछ गाइडलाइंस जैसे आपका फोटोग्राफ और सिग्नेचर को स्कैन और अपलोड, ये दोनों को सबसे पहले स्कैन कैसे करेंगे और अपलोड करने की क्या तरीका रहेगा, इसमें तमाम जानकारी स्टेप वाइज दिया हुआ है। इसको आराम से आप जो है खुद ही इसको पढ़ के जो अपना कार्रवाई कर सकते हैं। ठीक है, नेक्स्ट अभी बात करेंगे जो आपका स्कैनिंग ऑफ जो डॉक्यूमेंट है। यहाँ पे देखिए क्लियरली बताया गया है आपका जो है किसी किस तरह से कौन सी क्राई जो बेस पे जो है आप जो है डॉक्यूमेंट को स्कैन करेंगे। यहाँ पे बिल्कुल इन डिटेल में बताया गया है, तो आराम से इसको देख के आप समझ जाएंगे। नेक्स्ट आपका एक बार स्कैन करने के बाद procedure for uploading of documents, किस तरह से इस डॉक्यूमेंट को अपलोड जो है करेंगे, ठीक है, इसमें तमाम जानकारी इसमें दिया गया है। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट जो पॉइंट है यहाँ पे procedure for uploading of document, यहाँ पे देखिए कैसे कैसे आपको अपलोड करना होगा, उसमें प्रोसीजर्स तमाम जानकारी इसमें स्टेप वाइज जो है लिखा गया है। आप वीडियो को रोकिए और रोके जो पॉज करके रोक के आप इसको पूरी तरह से पढ़ सकते हैं। ठीक है, यहाँ पे देखिए तमाम जो डिटेल्स था मैंने तकरीबन इस डिटेल्स को मैंने कवर किया। उम्मीद करता हूँ जो बिहार राज्य तथा जो अन्य राज्यों हैं या जो यूनियन टेरिटरीज के जितने जो बच्चे हैं, जैसे कि मैंने पहले भी कह रखा हूँ, इस ये जो पोस्ट है आपका ऑल ओवर इंडिया के लिए वैकेंसी है, तो भारत के हमारे देश के हर कोने से जो कैंडिडेट्स इस पद के लिए आवेदन कर पाएंगे। इस वीडियो में जो तमाम चीज़ें मैंने जैसे जो संपूर्ण जानकारी जो मैंने कवर किया, उम्मीद करता हूँ मेरा देश के तमाम युवा पीढ़ी इस वीडियो को देखने के बाद किसी प्रकार का शंका या सवाल उनका मन में नहीं रहेगा। फिर भी अगर आप लोगों का मन में किसी प्रकार का शंका या सवाल रहता है, पक्का मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बता सकते हैं। ठीक है, इसके साथ इस वीडियो को मैं यहीं पे यहीं पे रखता हूँ। जय हिंद, जय भारत।